Stree 2 मूवी ने भले ही चार दिन में लगभग 200 करोड़ रुपए कमा लिए होंगे, मगर श्रद्धा कपूर और राजकुमार राव की इस मूवी के लिए सैलरी जान के आप हैरान रह जाएंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका क्या हाल बॉलीवुड एपिसोड नंबर 62 में। और आपको पता है Stree 2 का जो दबदबा है वो अब भी कायम है। मूवी का चार दिन का कलेक्शन 190 करोड़ हो चुका है। मूवी ने संडे को 50 करोड़ रुपए की कमाई की। अब हम ये बात करेंगे इस मूवी का बजट लगभग केवल साढ़े पचपन करोड़ रुपए का बताया जा रहा था और इस मूवी में एक्ट्रेस और एक्ट्रेस की जो सैलरी है वो अब पता चल गया है। आपको बता दें जो राजकुमार राव है वो ज्यादा सैलरी ले रहे हैं श्रद्धा कपूर से। इस मूवी के लिए राजकुमार राव छह करोड़ रुपए ले रहे हैं, श्रद्धा कपूर पांच करोड़ रुपए ले रही हैं और उसके साथ साथ पंकज त्रिपाठी भी है मूवी में जो कि तीन करोड़ रुपए ले रहे हैं, अपार शक्ति खुराना सत्तर लाख रुपए ले रहे हैं और अभिषेक बनर्जी लगभग पचपन लाख रुपए ले रहे हैं। तो इसका मतलब मूवी की जो कास्टिंग है उसमें इतना ज्यादा पैसा नहीं लगा। वरुण धवन जो है उन्होंने अपनी एक्टिंग बीच में करी, दो करोड़ रुपए का उन्होंने कैमियो किया है। तो ये आपको देखने को मिलेगा कि कितना कम बजट था इस मूवी के कास्टिंग के लिए। वहीं अपोजिट में जो वेदा मूवी है और उससे भी ज्यादा बजट की मूवी और किसी नहीं बल्कि खेल खेल में जिसमें तापसी पन्नू और अक्षय कुमार थे, वो मूवी अब तक केवल केवल तेरह करोड़ रुपए कमा पाई है। पहले दिन पांच करोड़, दूसरे दिन दो करोड़, तीसरे दिन साढ़े तीन करोड़ जब सैटरडे आया, और अब संडे को हालांकि मूवी लगभग चार, चार करोड़ के पास पहुंची है। तो ये मूवी हालांकि इतनी बड़ी फ्लॉप नहीं है जितनी पहली अक्षय कुमार की मूवीज फ्लॉप रहती थी, बट फिर भी काफी कम पैसे कमा रही है। अब बात करते हैं आमिर खान की। आमिर खान रिया चक्रवर्ती के चैट शो में गए और वहां पर उन्होंने रिया चक्रवर्ती को करेजियस बताया और उनकी आंखों में आंसू तक आ गए। ये बात बताते वक्त उन्होंने, आपको पता ही है कि सुशांत सिंह राजपूत के टाइम पर किस तरीके से उनका कैरेक्टर असैसिनेशन हुआ था। अब अगली बात करें, अरशद वारसी जो हैं उन्होंने प्रभास को जोकर बोला है। जी हाँ, उन्होंने कल्कि 2898 एडी का बैड रिव्यू किया और उन्होंने कहा कि उसमें प्रभास जोकर लग रहे थे। अब बात करें जॉन अब्राहम की मूवी वेदा, जिसने लगभग 12 करोड़ की कमाई की है, सक्सेस पार्टी उसकी मनाई जा रही है, उसकी फोटोज आई हैं। खैर हमें ये समझ नहीं आ रहा कि भाई कोई मूवी अगर अभी उसका डिजाइड भी नहीं हुआ है ना कि अगर पहले दिन ऐसा है कि 10-20 करोड़ रुपए कमाती रहे कमाती रहे तो, तो समझ में आया। अब चार दिन में मूवी 12 करोड़ कमाए तो इतनी बड़ी सक्सेसफुल कैसे है, बट स्टिल उन्होंने अपनी जो पार्टी है वो रख रखी है, उसकी फोटोज काफी वायरल हुई है।